नमस्कार दोस्तों, आज हम Sophia के कंप्लीट बायोग्राफी के बारे में जानेंगे, जैसे कि Sophia कौन है, Sophia को किसने बनाया यानी कि फादर ऑफ Sophia, Sophia को किस रॉ एंड मटेरियल से बनाया गया है, Sophia क्या-क्या कर सकती हैं तथा Sophia के पास किस देश की citizenship है। तो आप कंप्लीट वीडियो पे बने रहिए। तो हम सबसे पहले जान लेते हैं कि Sophia कौन है। Sophia एक एडवांस सोशल humanoid robot है जिसके अंदर मानव जैसी नेचर, बिहेवियर एंड ह्यूमन से कन्वर्सेशन करने एंड मनुष्य के चेहरों की पहचान करना जैसे आम आदमी कर पाता है कि वह राम, श्याम एंड गीता है। साथ ही कई प्रकार की भावनाओं को व्यक्त करने की क्षमता भी शामिल है। Sophia का अपना एक सोशल मीडिया अकाउंट भी है जिसे social media team and AI dialogue system के द्वारा रन किया जाता है। सेकेंडली पॉइंट है Sophia को किसने बनाया यानी कि फादर ऑफ Sophia। Sophia को सन 14 फरवरी 2016 को एक Hong Kong based company Hanson Robotics के द्वारा बनाया गया था, जिसके फाउंडर डॉक्टर डेविड हंसन, जो कि एक renowned robotics engineer, designer and एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर भी हैं। थर्ड पॉइंट है Sophia को किस रॉ एंड मटेरियल से बनाया गया है, तो इसे भी हम कुछ पॉइंट में डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। फर्स्टली है Sophia के स्किन को बनाने के लिए फ्लावर का यूज किया गया है जो ह्यूमन के स्किन की तरह लचीला और रियलिस्टिक लगे। सेकेंड, इसके स्ट्रक्चर को तैयार करने के लिए थ्री डी प्रिंटेड कंपोनेंट्स का यूज किया गया है जो सटीकता और बाकी पार्ट्स को कस्टमाइजेबल किया जा सके। थर्डली, फेस के एक्सप्रेशन जैसे सिर और हाथों के मूवमेंट को कंट्रोल करने के लिए एक्चुएटर्स और मोटर का इस्तेमाल किया जाता है। फोर्थ पॉइंट है Sophia को अपने इन्वायरमेंट को समझने और रिस्पॉन्ड करने के लिए कैमरा, माइक्रोफोन्स और टच सेंसर का यूज किया जाता है। फाइव पॉइंट है Sophia को ह्यूमन लैंग्वेज को समझने के लिए तथा समय के साथ रिएक्ट करने तथा ह्यूमन से इंटरेक्ट करने के लिए AI, machine learning, natural language processing और कंप्यूटर विजन का यूज किया जाता है। सिक्स पॉइंट है Sophia को advance speech recognition and synthesis technology का उपयोग किया जाता है ताकि ह्यूमन द्वारा बोले गए लैंग्वेज को समझ सके एंड उसे आंसर भी दे सके। सेवन पॉइंट है Sophia के इंटरनल स्ट्रक्चर को रोबोटिक कंकाल से बनाया है जो कि Sophia को अपने रूप को बनाए रखने और विभिन्न गतिविधियों को बनाने में मदद करता है। एट पॉइंट है Sophia रिचार्जेबल बैटरिया और एक पावर मैनेजमेंट सिस्टम से ऑपरेट होती है। वापस हम अपने मेन फोर्थ पॉइंट पर आते हैं कि Sophia क्या-क्या कर सकती हैं, तो इसे भी हम कुछ पॉइंट्स के द्वारा ही डिस्कस करते हैं, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है Sophia मानव की भाषा को समझना, बोलना और उसी के लैंग्वेज में जवाब देना। सेकेंडली, Sophia 60 से अधिक चेहरे के भाव को दिखा सकती है या रिप्रेजेंट कर सकती है, जैसे मुस्कुराना, दुखी होना, शॉक्ड होना, ताकि रियलिस्टिक और सेंसिटिव लगे। थर्ड पॉइंट है Sophia लोगों की पहचान सकती है, वो कौन, वो कौन है और याद रख सकती है, जिससे वो पहले मिले लोगों से बातचीत जैसे कि ह्यूमन करता है वैसे ही कर सकती है। फोर्थ पॉइंट है Sophia पब्लिक स्पीकिंग जैसे सोशल और मीडिया कार्यक्रमों में भाषण दे सकती है और उसका जवाब भी दे सकती है। फाइव पॉइंट है Sophia ऐसे कई सारे टॉपिक्स पे जानकारी दे सकती है, जैसे वेदर, न्यूज और जनरल नॉलेज इत्यादि। सिक्स पॉइंट है Sophia इवेंट्स अटेंड कर सकती है, जैसे कंपनियों के promotional events, branding events ETC. Seventh point है Sophia का उपयोग एजुकेशन, रिसर्च, AI, रोबोटिक्स और मानव रोबोट इंटरेक्शन के क्षेत्र में अत्यधिक किया जाता है। लास्ट और मेन फिफ्थ पॉइंट पे आते हैं कि Sophia को किस कंट्री की citizenship मिली है। Sophia को अक्टूबर 2017 में Saudi Arabia ने ग्रांटिंग citizenship मिली और Sophia दुनिया की पहली नागरिकता प्राप्त करने वाली पहली robot बनी, जिससे Artificial Intelligence और रोबोटिक्स में एक बहुत ही बड़ा रेवोल्यूशनरी पॉइंट है। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी और वीडियो के साथ, तब तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.